माहा वेलकम कहती है आपको माहा के किचन में। तो देखिए आज क्या बनने जा रहा है माहा के किचन में। आज मैं बनाने जा रही हूँ अपने किचन में बहुत ही ज़बरदस्त सा, मज़ेदार सा हेल्दी सैलेड। वेट लॉस के लिए बहुत अच्छा है। इसमें जो भी हमने इंग्रेडिएंट्स यहाँ रखे हैं सभी वेट लॉस के लिए बहुत ज़बरदस्त हैं, बहुत बेनिफिशियल हैं। काफ़ी सारे हमारे व्यूवर्स ने हमसे फरमाइश की थी और कहा था कि कोई ऐसा सैलेड उनको बताएं जिसमें कैलोरीज़ भी कम हो और वेट लॉस के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल हो। तो आज हमने वही सैलेड बनाना है यहाँ पर बहुत ही ज़बरदस्त से सिंपल इंग्रेडिएंट्स के साथ आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही ज़बरदस्त सा सैलेड। ये सैलेड बहुत ज़बरदस्त बनता है, टेस्ट में भी बहुत अच्छा होता है। तो चलते हैं, जानते हैं कि किस क्वांटिटी में यहाँ हमें क्या चीज़ चाहिए सैलेड को बनाने के लिए। 250 ग्राम बॉइल्ड चने, आधा खीरा, आधा एवोकाडो, एक टमाटर chopped, one small onion chopped, four tablespoon yogurt, olives, half teaspoon नमक, one teaspoon black pepper, dried पुदीना। तो चलते हैं अपने रेसिपी की तरफ और बनाते हैं बहुत ही ज़बरदस्त सा मज़ेदार सा Weight Loss Salad। तो चलते हैं अपने उस बोल की तरफ और सबसे पहले हम बनाने जाएंगे ड्रेसिंग उसके लिए सैलेड की। तो चलते हैं अपनी ड्रेसिंग की तरफ। यहाँ मैंने दही चार टेबल स्पून प्याली में डाल के फेंट लिया है इसको। अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे अपने तमाम इंग्रेडिएंट्स। तो सबसे पहले इसके अंदर ऐड करने जा रही हूँ मैं नमक। यहाँ मैंने नमक लिया है हाफ़ टी स्पून। आप चाहें तो अपने टेस्ट के मुताबिक इसको कम या ज़्यादा कर सकते हैं। ये मैं काली मिर्चें पिसी हुई इसमें डाल रही हूँ, बिल्कुल बारीक नहीं पीसना, थोड़ा मोटा मोटा दरदरा हमें इसको कूटना है। इसके साथ ही मैं ड्राइड पुदीना इसके अंदर ऐड कर रही हूँ। पुदीना इसलिए हमने ज़्यादा डाला है ताकि जो है बादीपन जो होता है चनों का उसको ये ख़त्म करता है। और अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा ऑलिव ऑयल। बहुत ही मज़ेदार सी ज़बरदस्त सी हमें इसकी ड्रेसिंग बनानी है। तो चलें पहले इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं और फिर हम इसके अंदर ऐड करेंगे तकरीबन वन टेबल स्पून के करीब मैं इसमें डालूंगी ऑलिव ऑयल। ये ऑप्शनल है लेकिन ऑलिव ऑयल हमारी सेहत के लिए बहुत अच्छा होता है और हमेशा मैं कॉप ही का यूज़ करती हूँ। तो बहुत ही ज़बरदस्त सा हम इसके अंदर ये वर्जिन ऑलिव ऑयल मिक्स कर रहे हैं और हमारी बहुत ही ज़बरदस्त सी मज़ेदार सी जो है सैलेड ड्रेसिंग रेडी हो गई है। अच्छी तरह से हम इसको मिक्स कर लिया है। अब चलते हैं अपने मिक्सिंग बोल की तरफ, जहां हमें तमाम अपने बाकी के इंग्रेडिएंट्स को मिक्स करना है और बनाना है बहुत ही ज़बरदस्त सा सैलेड। तो चलिए मिक्सिंग बोल में सबसे पहले बॉइल्ड चिकपीस मैं इसके अंदर ऐड कर रही हूँ। तकरीबन 250 ग्राम यानी एक टिन के करीब है, लेकिन मैंने इसको मज़ीद बॉयल किया है अच्छी तरह से गलाने के लिए। और आधा मैंने ये इसमें खीरा, तकरीबन एक प्याली के करीब खीरा है जिसको मैंने बारीक चॉप करके काट लिया, ये भी हमने इसके अंदर ऐड कर दिया। साथ ही साथ एक मीडियम साइज़ टमाटर टोमेटो जिसको मैंने चॉप किया था वो भी हम इसके अंदर ऐड कर रहे हैं। और इसके बाद इसमें मैं प्याज ऐड कर रही हूँ। छोटी सी प्याज एक आप ले लें और इसको आप चॉप करके ऐड कर सकते हैं। और जो प्याज है ये ऑप्शनल है, अगर आपको नहीं पसंद तो आप स्किप कर सकते हैं। इसके बाद मैं इसमें ऐड करने जा रही हूँ एवोकाडो। अच्छा, ये भी आप अपने टेस्ट के मुताबिक कम या ज़्यादा कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर हाफ़ एवोकाडो लिया है, आप चाहें तो पूरा एवोकाडो भी अगर आपको पसंद है इसका टेस्ट तो आप इसको पूरा भी ऐड कर सकते हैं। और दूसरा सबसे ज़्यादा जो इसमें हमें मुझे जो मज़े का लगता है वो है इसके ऑलिव्स, ब्लैक ऑलिव्स। ये ऐसी रिंग्स की शक्ल में कटे हुए हैं, ये मैंने इसके अंदर ऐड किए। बहुत ही ज़बरदस्त हैं ये तमाम चीज़ें, वेट लॉस के लिए बहुत अच्छी हैं। अब हम इसके साथ ही साथ इसके अंदर ऐड करेंगे ड्रेसिंग जो हमने बनाई है। बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही टेस्टी ड्रेसिंग है ये। और ये सैलेड ऐसा है, आप इसको अपने लंच में या अपने डिनर में रख सकते हैं। आठ बजे से पहले पहले अगर आपको जैसे डिनर लेना है तो आठ बजे से पहले पहले आप इसका एक बोल खा लें और फिर उसके बाद दो तीन घंटे बाद यानी बेड पे जाने से दो तीन घंटे पहले आप अपना ये डिनर में इसको आप यूज़ कर सकते हैं। और इसको आप अगर लंच में अगर आपको ये खाना है तो आप इसमें लंच में इसको खा सकते हैं। बहुत ही ज़बरदस्त है, बहुत लो कैलोरीज़ हैं, तमाम इंग्रेडिएंट्स इसके बहुत ही ज़बरदस्त हमने यहाँ पर लिए हैं। चिक पीस फुल ऑफ फाइबर है और इसमें इतनी ज़्यादा कैलोरीज़ नहीं होती। इसे खा के आपको लगेगा कि आपका पेट फुल हो गया और कैलोरीज़ भी आपकी बॉडी के अंदर ज़्यादा नहीं जाएंगी। फिर इसके अंदर हमने ऐड किया खीरा। खीरा खीरे में पानी की बहुत ज़्यादा मिकदार पाई जाती है और ये भी हमारे वेट लॉस के लिए बहुत अच्छा है। हमारी बॉडी के फैट्स को बर्न करता है बहुत तेज़ी के साथ। इसका इस्तेमाल जितना ज़्यादा किया जाए वेट लॉस के लिए उतना ही ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। ऑलिव्स भी हमारी सेहत के लिए बहुत अच्छे हैं। फिर मैंने ऐड किए हैं टमाटर। और जहाँ तक प्याज का ताल्लुक़ है, अगर आपको इसका टेस्ट नहीं पसंद तो आप नहीं इसको लें, इसकी जगह कोई और आप इसमें वेजिटेबल ऐड कर सकते हैं। फिर मैंने यहाँ पे थोड़े से टेस्ट को इन्हेंस करने के लिए ब्लैक पेपर का इस्तेमाल किया, थोड़ा सा नमक मैंने इस्तेमाल किया और उसमें मैंने जो पुदीना इस्तेमाल किया है। पुदीने का मेन मकसद यही है कि उसकी बादी को ख़त्म करता है और अगर आप को कोई प्रॉब्लम है गैस्ट्रिक वगैरह की तो आप उसमें जो है प्याज ऐड नहीं करें और पुदीना डालें। तो चलें सलाद हमारा तैयार है और मैं इसको करती हूँ डिश आउट।
उम्मीद है कि आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। इसको ज़रूर बनाइएगा और comments में बताइएगा कि कैसी बनी। और फिर मिलेंगे इंशाअल्लाह एक नई रेसिपी के साथ। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।